So hello guys, welcome back to my channel start with art. So I hope आप सभी अच्छे होंगे घर में एंड अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे एंड स्पेशली प्रैक्टिकल की जो तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स उनको मैं बता दूं कि जो प्रैक्टिकल एग्जाम है शायद वो हो सकता है, शायद नहीं भी हो सकता है। तो आप लोग जो है प्रैक्टिकल की तैयारी करना ना बंद करें, क्योंकि जैसे सिचुएशन को देख के लग रहा है कि जैसे जामिया के जो फॉर्म्स हैं वो निकल गए हैं एंड अगर सिचुएशन ठीक रही तो प्रैक्टिकल हो सकता है। तो प्रैक्टिकल की तैयारी जो है अच्छे से करना स्टार्ट कर दीजिए। अगर आप प्रैक्टिकल कर तैयारी कर रहे हैं, जो bfa की एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, तो प्रैक्टिकल करना बहुत अच्छे से तैयार कर दीजिए, क्योंकि जो शेडिंग है उसमें आप लोगों को नहीं पता है कि कितना ज़्यादा कॉम्पिटिशन होता है। ठीक है, इतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन होता है प्लस इतनी कम सीट्स एंड ऊपर से आपकी जो कैटेगरी है वो भी डिफाइंड है कि आप जनरल इंसाइडर से हैं, जनरल आउटसाइडर हैं। इंसाइडर हैं तो फिर भी थोड़ी सी सीट्स हैं, लेकिन कंपटीशन ज़्यादा है वहाँ पर भी, ऐसा नहीं है। एंड अगर आप आउटसाइडर हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये प्रॉब्लम से मैं फेस होके आ चुकी हूँ एंड इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आप आउटसाइडर हैं, किसी भी स्ट्रीम को आप लेना चाहते हैं, अप्लाइड प्रिंट मेकिंग या फिर स्कल्पचर, विजुअल कम्युनिकेशन, अगर आप किसी को भी लेना चाहते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है। जितना आप दे रहे हैं ना उसका आपको 200% और देना है बेसिकली, यानी कि जितना भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं उसको 10 टाइम्स कर दीजिए इंक्रीज, क्योंकि अगर आप सच में चाहते हैं bfa entrance exam को क्लियर करना तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप इसकी प्रैक्टिस अभी से शुरू कर दें। एंड अगर शेडिंग में कोई दिक्कत, मतलब आपको जो है ना अपना सिलेबस तोड़ना होगा, छोटे छोटे स्टेप्स में आपको इसे तोड़ना होगा, देन आपको एक एक चीज़ पर कुछ कुछ टाइम, मतलब जो हर रोज़ है टाइम स्पेंड करना होगा। जैसे कि अगर हम शेडिंग की बात करें या फिर ड्राइंग, जैसे stilllife की बात करते हैं सबसे पहले, तो stilllife में जैसे कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट है ड्राइंग, जिसमें मैंने वीडियो बनाई थी कि एक ऑब्जेक्ट को आपको कैसे ऑब्जर्व करना है। ठीक है, एक ऑब्जेक्ट की ड्राइंग कैसे ऑब्जर्व करनी है आपको। सो, मैं वीडियो जल्दी लेकर आऊंगी कि दो ऑब्जेक्ट को आपको कैसे बनाना है। तो सबसे पहले जैसे मैंने एक ऑब्जेक्ट के लिए बताया था कि एक ऑब्जेक्ट में कैसे आप कैसे मेजरमेंट कर सकते हैं, कैसे कौन सी नेगेटिव स्पेस को देखकर आप जो है उस ऑब्जेक्ट को ड्रॉ कर सकते हैं, किससे रिलेशन में, यानी कि अगर पीछे ड्रेपरी है तो उस, उसका भी आप हेल्प ले सकते हैं। ठीक है, उसके फोल्ड्स के हिसाब से आपकी ड्राइंग जो है करेक्ट हो सकती है। तो वो चीज़ें मैंने उसमें बताई थी। ठीक है, तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि अगर आप ड्राइंग, मतलब जैसे ड्राइंग में दिक्कत हो रही है तो इसको स्टेप्स में तोड़िए कि आपको एक ऑब्जेक्ट बनाना है लेकिन उसको बहुत परफेक्ट बनाना है, बहुत परफेक्ट बनाना है, प्लस स्पीड से बनाना है, क्योंकि स्पीड के बिना जो है आप एंट्रेंस क्लियर नहीं कर पाएंगे। एंड स्पीड को अगर आप मेंटेन नहीं करना जानते ना तो आपके लिए जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी entrance exam में, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं 2-3 साल से प्रिपेयर कर रहे होते हैं। मैं आपको सिंपली बता दूं, 2-2 3-3 साल 4-4 साल से प्रिपरेशन करने वाले बच्चे आते हैं। एंड अगर आप फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं तो आपका जो मतलब लेवल है वो बहुत नीचे है अभी, मुझे पता है, क्योंकि सेकेंड ईयर थर्ड ईयर तक मतलब जो थर्ड ट्रायल कर रहे हैं उनको सब कुछ एक तरह से एक्सपीरियंस हो चुका होता है एंड वो एक्सपीरियंस को यूज़ करते हैं अपना। एंड आप लोगों को अभी कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आप लोग परफेक्ट ड्राइंग करना सीख लीजिए, यानी कि आपको परफेक्ट ड्राइंग करनी ही होगी अगर आप सच में फर्स्ट टाइम में क्लियर करना चाहते हैं तो। ठीक है, देन शेडिंग की बात आती है, बहुत सारे बच्चों को शेडिंग में प्रॉब्लम हो रही है।
स्ट्रोक्स कैसे लगाएं। सो, मैंने आपको बताया था कि 45 एंगल के स्ट्रोक्स लगाने हैं आपने, एंड वो स्पीड में लगाना बहुत ही आसान काम है। आप लोगों को कुछ नहीं करना, पेंसिल को बस इस तरह से पकड़ना है एंड इस तरह से स्ट्रोक्स लगाने, उसको लगाइए आप, लंबे लंबे स्ट्रोक्स लगाइए, आपके जो स्ट्रोक्स है ना वो खुद इंप्रूव हो जाएंगे, आपको जरूरत भी नहीं पड़ेगी उन्हें इंप्रूव करने की। You just have to take the pencil and paper पे आपको स्ट्रोक्स लगाने हैं, दैट्स इट। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना। ये स्ट्रोक्स ही जब आप प्रैक्टिस करेंगे, स्पीड में प्रैक्टिस करेंगे, तो मैं गारंटी कर रही हूँ कि आपकी जो शेडिंग है वो इंप्रूव हो जाएगी बहुत हद तक। एंड आपको ये स्पीड में करना है, सबसे इंपॉर्टेंट। ये नहीं कि आप एक एक स्ट्रोक लगा रहे हैं आराम आराम से बैठ के, नहीं। मैंने स्ट्रोक्स बताए हुए हैं कि किस तरह से लगाते हैं। अगर आप चाहेंगे तो मैं दोबारा वीडियो नए ऑब्जेक्ट के साथ बताऊंगी कि स्ट्रोक्स कैसे लगाने हैं अलग अलग ऑब्जेक्ट्स में, ठीक है। लेकिन आप लोगों को जो सबसे पहली इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है वो स्ट्रोक्स ही करनी है, क्योंकि ड्राइंग अगर आपने कर भी ली परफेक्ट तो अब बात आती है शेडिंग की। एंड शेडिंग में अगर कोई दिक्कत हो रही है, यानी कि शेडिंग में दिक्कत हो रही है तो वो क्यों हो रही है, या तो आपकी स्पीड कम है या फिर आपको स्ट्रोक्स नहीं आते। तो दो ही चीज़ें हैं, तो दो चीज़ें पकड़ के चलनी है, एक स्ट्रोक्स एंड दूसरी स्पीड। इसको तो आप कहीं पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, इसके लिए आपको कोई ऑब्जेक्ट ड्रॉ करने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। आपने ड्राइंग अच्छी कर ली, सबसे पहला मेन फोकस है ड्राइंग। उसके बाद जो शेडिंग आती है, शेडिंग में आपको स्ट्रोक्स प्रैक्टिस करने डेली, एंड वो भी स्पीड से। स्पीड को मत भूलेगा, स्पीड की जितनी इंपॉर्टेंस है entrance exam को क्लियर करने में, उतनी कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं है जिसकी इंपॉर्टेंस हो। सो, मैं आपको याद दिला दूं कि स्पीड जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं इस पर फोर्स इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि क्या होता है, बच्चे करना शुरू करते हैं अच्छे से, लेकिन उनका कंप्लीट ही नहीं हो पाता। एंड कंप्लीट ना होने की वजह से उनका जो शीट है वो डिस्क्वालीफाई हो जाती है, यानी कि वो काउंट ही नहीं होती। सो, इस प्रॉब्लम से बचने के लिए प्लीज़ आप लोग डेढ़ घंटे के अंदर अंदर, यानी कि डेढ़ घंटे में भी वन आवर फिफ्टीन मिनट के अंदर आपको अपनी stilllife कंप्लीट करनी है। तो उस हिसाब से आप जो है पांच ऑब्जेक्ट, तीन ऑब्जेक्ट, चार ऑब्जेक्ट, अगर छोटे ऑब्जेक्ट है तो ज़्यादा ऑब्जेक्ट लीजिए, अगर बड़ा ऑब्जेक्ट ले रहे हैं तो दो ऑब्जेक्ट लीजिए, लेकिन लेकिन उसको एक आवर, वन आवर फिफ्टीन मिनट्स में कंप्लीट करने की कोशिश कीजिए। जैसे कि मैंने आपको बताया, ड्राइंग इंप्रूव, ड्राइंग जल्दी से करके एंड देन स्ट्रोक्स अगर आप घर पे प्रैक्टिस करेंगे शेडिंग के लिए तो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। तो ये सबसे पहली चीज़ रही। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस चीज़ों को स्टेप्स में तोड़ना पड़ेगा। तो ये बात रही stilllife की। इसमें दो ही चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ड्राइंग, दूसरी शेडिंग, एंड उस शेडिंग में जो है स्पीड होनी चाहिए। नेक्स्ट आती है हमारी, हमारी composition. तो composition में गाइस आपको बता दूं, composition जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। composition में अगर आप अच्छा कर लेते हैं तो आई थिंक आपका एंट्रेंस जो है क्लियर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सो composition में आपको क्या करना है, सबसे सिंप्लीफाइड तरीके से मैं आपको बताती हूँ कि आपने composition में जो है पांच फिगर्स, बेसिकली पांच फिगर्स या छह फिगर्स आपको प्रैक्टिस करनी है। बेसिकली उनको रिपीटेटिव प्रैक्टिस करना है एक ही फिगर को, यानी कि आपको पांच फिगर ऐसी चूज करनी है, जैसे कि आप जो है एक साइड प्रोफाइल की फिगर चूज कर सकते हैं, दूसरी जो है आप फ्रंट की चलते हुए फिगर, अ, जो चूज कर सकते हैं, क्योंकि चलते हुए फिगर जो है हर composition में एडजस्ट हो सकती है। आप लोगों, आपको composition बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके जो फिगर्स हैं ना दिमाग में, अगर आप उन्हें याद रखेंगे अच्छे से तो वो खुद ब खुद एक, मतलब अगर आप सोचिए, अगर आपने पांच फिगर्स तैयार किए हैं एंड आपको उन्हें हर किसी भी composition में फिट करना है, सो एक स्टैंडिंग फिगर होनी चाहिए, ठीक। स्टैंडिंग फिगर में मैं कह सकती हूँ जैसे कि स्टैंडिंग फिगर मैंने आपको बताया तो साइड प्रोफाइल में चलते हुए या सामने से चलते हुए, ठीक है। वो मेल हो सकता है, वो फीमेल हो सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो क्या आप जेंडर ले रहे हैं, ठीक है। दूसरी एक सिटिंग फिगर आपको प्रैक्टिस करनी है। सिटिंग फिगर बहुत सारे कंपोजिशंस ऐसे होते हैं जिसमें सिटिंग फिगर की जरूरत पड़ती है। सो सिटिंग फिगर भी आप सामने से एंड साइड प्रोफाइल से दोनों तरफ से प्रैक्टिस कीजिए, उससे फर्क नहीं पड़ता कि आप मेल ले रहे हैं फीमेल ले रहे हैं, कौन से एज ग्रुप की ले रहे हैं, ठीक है। अगर आप और ज़्यादा मतलब जैसे और अच्छे से करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है कि आप हर एक एज ग्रुप का भी ले सकते हैं। जैसे कि आपने एक ओल्ड ले लिया, ओल्ड में मेल या फीमेल में से कोई एक प्रैक्टिस कर ली और एक जो है यंग ले लिया आपने, यानी कि यंग, यंग एक कह सकते हैं हम twenty two twenty three old के बीच में आपने एक फिगर ले ली एंड उसको प्रैक्टिस कर लिया। सो, कितना सिंपल है आप composition को बनाना, यानी कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल है आपके लिए composition को बनाना। एंड इसमें कुछ नहीं करना आपने, सिर्फ आपको सिंप्लीफाई करना है उन चीज़ों को, यानी कि एक टाइम पे एक फिगर लीजिए एंड उसको सिंप्लीफाई करके देखिए। अगर वो सिटिंग फिगर है तो सिटिंग फिगर को बॉक्स में करिए, एक ऊपर बॉक्स बनेगा, एक फेस, फेस का बॉक्स बनेगा एंड देन नीचे लेग्स के टू सिलेंडर्स टाइप बनेंगे, तो उसको आपने देखना है बस, दैट्स इट. इतने अगर इस तरह से सिंप्लीफाई करके आप फिगर्स को याद करेंगे, बेसिकली मेन मोटिव है आपको फिगर्स याद करना, यानी कि मेमोरी ड्राइंग। मेमोरी में अगर आप इनको रिपीटेटिवली प्रैक्टिस करेंगे तभी तो यह मेमोरी में आपकी फीड होगी ना, तभी तो वो मेमोरी ड्राइंग कराएगी। अगर आप सोचते हैं कि इमेजिनेशन से बना लेंगे बिना प्रैक्टिस किए, सबसे इंपॉर्टेंट लाइव प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा, ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होगा लाइव अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो। एंड मैं आपको बता दूं, अगर आप फोटोज से भी देख के कर रहे हैं तो वो भी काफ़ी अच्छी टेक्निक है फोटोज से देख के। अगर जैसे लाइव आपके लिए अवेलेबल नहीं हो पा रहा है, कहीं आप नहीं जा सकते इस टाइम पे, तो नहीं जा सकते डेफिनेटली। सो आपको क्या करना है, न्यूज़पेपर लेके, न्यूज़पेपर तो होंगे आपके घर में, तो न्यूज़पेपर में जो फिगर्स हैं, स्टैंडिंग फिगर, सिटिंग फिगर, आप उनकी आउटलाइन कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छी टेक्निक है मेमोरी को, मतलब मेमोरी में फिगर्स को फीड करने की। एंड उनको आपको ऑब्जर्व करके जो है डिटेल करनी है, ठीक है। सो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज रहेगी, मैं उसके लिए एक वीडियो बना दूंगी जिसमें, अ, जो है मैं वो एक्सरसाइज करके दिखाऊंगी आपको। सो, इसमें आपको फिगर्स को सिंप्लीफाई करना है। फिगर्स को सिंप्लीफाई करते ही आपको फिगर्स जो है वो रट जाएंगी। आई गारंटी कि अगर आप इसको टेन टू फिफ्टी टाइम्स बनाते हैं, यानी कि दस से पचास टाइम्स अगर आप इसको बनाते हैं ना, तो आपके जो फिगर्स हैं वो आपके हाथ में सेट हो जाएंगी। एंड आपको इतनी बार तो बनाना ही पड़ेगा। ये सोचना कि आप दो तीन चार पांच बार बना के फिगर्स को लर्न कर लेंगे, इम्पॉसिबल। आपके लिए जो मेमोरी ड्राइंग है वो क्रैक करना इम्पॉसिबल हो जाएगा। आप लोगों को प्रैक्टिस करनी ही होगी। प्रैक्टिस पे मैं जोर इसलिए दे रही हूँ क्योंकि अगर आप फिगर एक बार बनाते हैं तो वो उसको आप भूल जाएंगे, दो बार भी बनाते हैं, तीन बार भी बनाते हैं ना, तो भी आप उसको भूल जाएंगे। मैं आपको कह सकती हूँ कि आप एग्जाम तक उसे भूल जाएंगे, इसीलिए उसको सिंप्लीफाई फॉर्म में याद रखिए। सबसे इंपॉर्टेंट है फिगर को सिंप्लीफाई करना एंड सिंप्लीफाई करके उसको याद करना। यानी कि आपने सिटिंग फिगर की प्रैक्टिस कर ली तो आप सिंप्लीफाई करके आपने जो बॉक्सेस बनाए हैं उसको आपने याद रखना है। जब भी टाइम मिले, कहीं पर भी टाइम मिले, उस सिंप्लीफाइड बॉक्स की ड्राइंग को आप बना सकते हैं। यानी कि जैसे आप कहीं, अ, घर में कुछ भी काम कर रहे हैं या फिर बैठे हैं तो आपके दिमाग में वो फिट है कि वो सिंप्लीफाइड ड्राइंग, जैसे कि मान लीजिए सिटिंग फिगर है तो वो सिंप्लीफाइड ड्राइंग जो है आपके दिमाग में फिट है एंड वो आपको बिना देखे बिना सोचे कहीं पे भी ऐसे भी वो डब्बे से बना देने, दैट्स इट. तो उससे क्या होगा कि आपका प्रोपोर्शन तैयार हो गया, यानी कि आपने जो फिगर को सिटिंग फिगर में प्रैक्टिस किया है या फिर स्टैंडिंग फिगर में प्रैक्टिस किया है तो आपका जो प्रोपोर्शन है वो आपको तो याद हो गया ही, तो प्रोपोर्शन याद हो गया, इसमें अब आपको डिटेल्स ऐड करनी है। सो अब आपको डिटेल्स ऐड करनी है, वो जो है आप जैसे मैंने आपको न्यूज़पेपर वाली जो प्रैक्टिस बताई है कि न्यूज़पेपर में जो ड्राइंग्स हैं उनके ऊपर पेन चलाइए आप, एंड उससे आपको जो है वो भी समझ आने लग जाएँगी कि कैसे कैसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी फोटो रेफरेंस लेके, यानी कि जो फिगर्स चलती हुई हैं या फिर बैठी हुई हैं, सिटिंग है या फिर कुछ खरीद रही हैं, तो उस टाइप की फोटो रेफरेंस लेके आप उन्हें प्रैक्टिस कर सकते हैं। वहाँ से जो है आपको डिटेल्स का जो नॉलेज हो जाएगा। लेकिन आपको फिगर्स तो याद करनी पड़ेंगी एंड याद करेंगे फिगर्स तभी आप उन्हें जो है सेट कर पाएंगे, क्योंकि कोई भी चीज़ हम जितनी बार उसे हम बनाते हैं ना तो उतनी ही बार वो हमारी मेमोरी में जो है वो सेट हो जाती है। एंड वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप उसे कैसे सेट कर रहे हैं, ठीक है। सो मेमोरी ड्राइंग यानी कि आपकी जो मेमोरी में है उसमें उसे सेट करना है उस ड्राइंग को बेसिकली, तो वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको जो है प्रैक्टिस करनी है इन चीज़ों की, सिंप्लीफाई करके फिगर्स को, ठीक है। तो ये आप जो है इस तरह से अपने एंट्रेंस की तैयारी कर सकते हैं कि मैंने stilllife को सिंप्लीफाई करना बताया, अभी मैंने आपको बताया composition को कैसे सिंप्लीफाई करना है। बाकी रही बात कलर्स की, सो गाइज कलर्स में कलर्स जो है प्रैक्टिस करने कैसे, आपको सिर्फ दो टोन में, आपको दो या मैक्सिमम तीन टोन में आपको काम खत्म करना है। शीट पे ज़्यादा वर्क नहीं करना है। जितना ज़्यादा आप उसको शीट को सिंपल रखेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि कुछ बच्चे क्या होते हैं कि बहुत ज़्यादा मेसी वर्क कर देते हैं, टू मच वर्क कर देते हैं, जिसकी वजह से जो है कलर्स की जो फ्रेशनेस है वो खत्म हो जाती है। यानी कि कमेंट्स में एक बच्चे ने पूछा था कि कलर को हम कैसे, मतलब कलर मर्जिंग कैसे करें बेसिकली, यानी कि कलर मिक्सिंग, हाँ कलर मिक्सिंग कैसे कर सकते हैं हम। सो कलर मिक्सिंग के लिए गाइस आपको जो करना है फ्रेश कलर लेना है। सबसे पहले दो बाउल में वाटर लेना है, आप कभी भी एक बाउल में वाटर लेके नहीं बैठे। सो कलर मिक्सिंग के लिए गाइस आपको क्या करना है, दो बाउल में वाटर लेना है। दो बाउल में वाटर लेने से क्या होगा कि आपने एक में जैसे ब्रश जो है आपने एक से काम किया, ठीक है, लेकिन अब आपको उसको साफ करने की जरूरत पड़ेगी, तो आप जो है वो उसी वाले ब्रश में, उसी पानी में साफ करेंगे जिसमें आपने फर्स्ट बाउल जो है उसी में आपको उसे साफ करना है, उसी से आपको कलर लेना है। फर्स्ट टाइम जैसे वो थोड़ा डर्टी हो गया तो अब आपको ब्रश साफ करने की जरूरत पड़ेगी नए कलर के लिए। तो नए कलर के लिए आपने जो है वो क्लीन वाटर का बाउल जो है अपने पास रखना है एंड उसमें उसको डिप करके साफ करना है, तो जिसकी वजह से उसका जो थोड़ा बहुत कलर है वही उस बाउल में जाएगा एंड आपके लिए वो जो वाटर है वो लॉन्ग टर्म तक काम करेगा। सो इससे आपको, आपको जो है फ्रेशनेस मेंटेन रखने में दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट जो है कलर मिक्सिंग। कलर मिक्सिंग में जो है आपको फ्रेश कलर्स लेने हैं, अपनी पैलेट को बिल्कुल फ्रेश रखना है। गंदी पैलेट पहले से आप नहीं ले जाएंगे एग्जाम में, सबसे इंपॉर्टेंट। भूल कर भी आप ये गलती मत कीजिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप जो है वो साफ पैलेट लेकर जाएं एंड साफ पैलेट में, और दो बाउल जो लेके जा रहे हैं वो भी साफ क्लीन होने चाहिए, बिल्कुल क्लीननेस जो है वो आपकी जो शीट है उस पर भी क्लीननेस मेंटेन रखेगी। देन कलर्स आपने फ्रेश लेने हैं, जो भी, जो भी अगर आपके कलर्स डर्टी हुए हुए हैं उन्हें आपने बिल्कुल साफ करके रखना है। पहले से ही आप ये काम करके रखेंगे, ये नहीं कि आप एंट्रेंस में ये काम कर रहे हैं, नहीं, बिल्कुल नहीं करना आपने ऐसा काम।
एंड आप अगर ले जा रहे हैं कि जो गंदी पैलेट्स ले जा रहे हैं सो उन लोगों को दिक्कत आएगी डेफिनेटली, क्योंकि क्या है कि उनके जो कलर्स हैं वो पहले से मिक्सड है, तो वो लगाने की कोशिश करेंगे येलो और उसमें आ जाएगा ऑरेंज टोन, सो वो बहुत ज़्यादा गलत हो जाएगा। तो आपने क्या करना है, क्लीन सबसे पहले लेके जानी है and fresh colours, fresh colours लगाने की कलर मर्जिंग जो करनी है वो फ्रेश कलर्स लेने हैं। जैसे कि येलो लिया और आपको उसको ऑरेंज बनाना है, तो येलो में लेके आप हल्का सा, बहुत हल्का सा रेड मिक्स कर देंगे तो उससे आपका जो है ये ऑरेंज बन जाएगा। तो वो एक फ्रेश टोन ही है, ये नहीं कि आपने बहुत ज़्यादा मिक्स करके कई सारे कलर्स मिक्स करके एक टोन बनाई है तो वो फ्रेशनेस मेंटेन नहीं रखेगा आपकी शीट पे एंड वो डेड हो जाएंगे कलर्स उस टाइम तक। जब आप उसे अप्लाई करेंगे ना, सूखने के बाद वो डेड हो जाएगा। एंड उस चीज़ से बचने के लिए आपने क्या करना है, मैक्सिमम दो या तीन कलर्स ही मिक्स करने हैं, इससे ज़्यादा कलर्स आपने मिक्स नहीं करने किसी टोन को बनाने के लिए। सो कलर मिक्सिंग जो है फ्रेश कलर्स की करनी है। एंड ट्राई कीजिए कि आप जो है जैसे ट्री वगैरह जो है, ट्री वगैरह बहुत ज़्यादा लोग composition में बनाते हैं, तो कोशिश कीजिए कि जो ट्री है अगर वो पास बना हुआ है तो उसमें फ्रेश कलर अप्लाई करने की कोशिश कीजिए, यानी कि उसमें कई सारी टोन्स मत लगाइए पहले से ही, उस पर कई सारी टोन्स लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। आपने क्या करना है कि जो कलर, जैसे आपने मान लीजिए ट्री बना रहे हैं आप, तो उसमें जिस पोर्शन में जिस कलर की ज़रूरत है, अगर डार्क की ज़रूरत है, लाइट की ज़रूरत है, तो आपने वहीं पे डायरेक्ट वही कलर लगाना है। ये नहीं कि आपने पहले उस पर तीन चार लाइट टोन्स लगा दिए उसके बाद आप डार्क लगा रहे हैं, तो क्या होगा कि वो सूखेगा भी नहीं, एंड सूखेगा नहीं तो उस पर जो डार्क है वो जो है वो मर्ज सा इफेक्ट दे देगा, एंड वो मर्ज सूखने के बाद जो है वो बहुत गंदा लगता है, उससे फ्रेशनेस मेंटेन नहीं होती, उससे जो लाइन क्लैरिटी है बेसिकली क्लैरिटी नहीं आ पाती। एंड अगर आप उसको मर्ज करके करेंगे तो वो बेकार लगेगा। सो, आपने क्लैरिटी लाने के लिए डायरेक्ट ब्रश स्ट्रोक्स, मतलब जो ब्रश ब्रश से जो आपने ट्री व्री बनाना है तो उसको डायरेक्ट लगाना है। बाकी टाइम ड्यूरेशन तो आपने मेंटेन करना ही पड़ेगा। घर पे प्रैक्टिस कीजिए, एक एक फिगर लेके प्रैक्टिस कीजिए, उसको दो से तीन मिनट में कलर करने की कोशिश कीजिए, जल्दी से, मतलब जल्दी से कलर करने की कोशिश कीजिए, सिर्फ दो टोन में, ज़्यादा टोन भी नहीं लगानी है। और अगर आप ड्रायर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि अभी जैसे आप दो तीन मिनट में प्रैक्टिस करने की कोशिश कर रहे हैं तो ड्रायर से आप उसको साफ करके मतलब आप देख सकते हैं कि आप कितने टाइम पीरियड में कर सक कर ले रहे हैं कलर। सो, लेकिन एग्जाम में आपने ड्रायर ले जाना अलाउड नहीं होगा, तो आपने क्या करना है कि इतने में आपने फर्स्ट टोन लगाई, इतने में आप दूसरी फिगर के लगा सकते हैं, तो उस चीज़ को भी करके देखिएगा कि आप कितने टाइम में जो है वो कर पा रहे हैं। ठीक है, अब रही बात है थ्योरी की, जो अभी दोनों का मैंने बता दिया आपने, stilllife का भी और फिगर कंपोजिशंस कैसे बनानी है। सो, अब स्टिल थ्योरी की बात आती है तो थ्योरी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपकी general knowledge and artandculture. तो दोनों चीज़ें मैं अपनी थ्योरी वीडियोस में कवर कर रही हूँ। एंड जो सीरीज बनाई है उसको तो mostimportant आप वॉच कीजिए, आपके जो हज़ारों डाउट्स है ना, मैं आपको कह सकती हूँ कि आपके हज़ारों डाउट्स जो हैं वो उसमें क्लियर हो जाएंगे। एंड ये सीरीज जो है मैं मेरे को भी कहीं पे मिली नहीं थी, मतलब बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी हुई है ढूंढने में, पूरा इधर उधर से देख के सर्च करके मैंने आपके लिए बनाया है। एंड ये बिलीव मी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी आपके लिए। एंड एमसीक्यूज जो मैं बना रही हूँ उनको भी आप साथ साथ में अच्छे से याद करते जाइएगा। एमसीक्यूज बनाने का मेन मोटिव यही है कि जो आपने पढ़ा है आप उसको अप्लाई कर सकें, यानी कि आप उन्हीं एमसीक्यू उन्हीं क्वेश्चन से एमसीक्यूज अगर आ रहे हैं तो आप उन्हें टिक मार्क करना भी जान जाएं। ठीक है, तो थ्योरी के लिए भी कोई दिक्कत नहीं।
सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही एंड अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं नया कंटेंट आपके लिए लेकर आऊँगी एंड आपको और ज़्यादा यूजफुल टिप्स दूंगी कि आपने कैसे काम करना है, ठीक है। तो चलिए जो बाकी की जो वीडियोज़ हैं उन्हें आप देख सकते हैं एंड अच्छे से याद कर सकते हैं। And please guys like comment subscribe my channel and कोई भी दिक्कत आ रही है तो कमेंट करके पूछिए एंड लाइक दिस वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो। मेरे एफर्ट्स जो हैं वो अगर आपको थोड़े से भी अच्छे लग रहे हैं तो आप प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, क्योंकि आप मुझे सपोर्ट करेंगे तो मैं भी आपको अच्छे कंटेंट के साथ सपोर्ट कर ही रही हूँ, ठीक है। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम। Take care, bye bye.